Singer Adnan Sami इन दिनों अपने ऊपर कई बड़े आरोपों को लेकर चर्चा में चल रहे हैं। अदनान के भाई Junaid Sami ने उन पर कई बड़े आरोप लगाए हैं। हालांकि सिंगर ने भाई के इन आरोपों का मुंहतोड़ जवाब भी दिया है। पिछले दिनों अदनान के भाई ने लिखा, अब इमरान खान बनने का समय आ गया है। मैं अपने बड़े भाई Adnan Sami के बारे में कई सच उजागर करने वाला हूँ। ऊपर वाले के अलावा अब मुझे किसी से कोई डर नहीं है। ना चाहते हुए भी मुझे ऐसा करना ही होगा क्योंकि सच का सबके सामने आना बेहद ज़रूरी है। मैं अदनान को चुनौती देता हूं कि किसी भी बात में से एक को भी गलत बताकर दिखाए। फिर Junaid ने अदनान पर आरोपों की बौछार करते हुए कहा कि अदनान अपनी दूसरी बीवी का एक अश्लील वीडियो जारी करने में शामिल थे। Adnan Sami ने साल 1993 में एक्ट्रेस ज़ेबा बख्तियार से शादी की थी। कपल का एक बेटा भी है जिसका नाम azaan sami khan है। शादी के तीन साल बाद इनका तलाक हो गया था। Junaid ने आगे कहा, साल 2001 में अदनान ने दुबई के रहने वाली अरब सबा से शादी की। ये दोनों की ही दूसरी शादी थी। अरब सबा का पहली शादी से बेटा भी था। अदनान की ये शादी भी नहीं चली और एक डेढ़ साल के अंदर ही उनका तलाक हो गया। फिर साल 2008 में सबा मुंबई लौटी और अदनान से दोबारा शादी की, लेकिन इस बार भी दोनों एक साल से ज्यादा साथ नहीं रह पाए और अरब सबा ने दोबारा तलाक की अर्जी दायर की। यही नहीं, Junaid ने आगे लिखा, Adnan Sami म्यूजिक में मेरी बड़ी मदद कर सकते थे। वे जानते हैं कि मुझ में भी प्रतिभा है और मैं भी गा सकता हूँ। कई लोगों ने मुझसे कहा है कि मेरी आवाज़ उनसे थोड़ी बेहतर है, लेकिन उन्होंने कभी मेरी परवाह नहीं की और सेल्फिश बने रहे। मुझे इंडिया में भी कभी लॉन्च नहीं किया। Adnan Sami पर एक नहीं बल्कि कई सारे इल्ज़ाम हैं। वहीं अपनी पत्नी के अश्लील वीडियो बनाने के अलावा उनके भाई Junaid ने अदनान पर फर्जी डिग्री खरीदने जैसे कई गंभीर आरोप के साथ उनके भारतीय नागरिकता लेने की भी वजह का भी खुलासा किया है। Adnan Sami के भाई Junaid Sami ने सोशल मीडिया पर एक लंबा नोट लिखकर शेयर किया। उन्होंने लिखा, अब तक अदनान बताते आ रहे हैं कि उनका जन्म इंग्लैंड में हुआ था, जबकि Junaid ने पोस्ट में लिखा, अदनान का जन्म 15 अगस्त 1969 को रावलपिंडी के एक हॉस्पिटल में हुआ था। कुछ साल बाद 1973 में मैं भी इस हॉस्पिटल में पैदा हुआ। तो ये झूठ है कि अदनान इंग्लैंड में पैदा हुए थे। इंग्लैंड में वो अपने ओ लेवल्स में फेल हो गए और फिर लाहौर से डिग्री बनवाई। इसके बाद ए लेवल्स उन्होंने अबू धाबी से प्राइवेटली किया। इस पोस्ट में अदनान पर आरोपों का सिलसिला चलता रहा। आगे उन्होंने लिखा, सिंगर ने अपनी दूसरी पत्नी का अश्लील वीडियो बनाया और उसे कोर्ट में दिखाया। उन्होंने लिखा, ये बात मुझे परेशान करती है, मैं अपनी गर्लफ्रेंड के साथ भी ऐसा नहीं कर सकता। अदनान ने साल 2007 से 8 के बीच अपनी दूसरी पत्नी सबा के साथ अश्लील वीडियो रिकॉर्ड की, जिसके बाद अदनान ने कोर्ट में कहा कि ये वीडियो उन्होंने नहीं बल्कि सबा के बॉयफ्रेंड ने बनाई है। इसके बाद उन्होंने वीडियो को कोर्ट में जमा भी कर दिया।
जिससे पूरा भारत इसे देख सके। मुझे बताया गया कि ये सब कुछ देखकर सबा कोर्ट में बेहोश हो गई थी। शुक्रवार दोपहर इस पोस्ट के सामने आने के बाद तहलका मच गया, जिसके बाद कुछ ही देर में Junaid ने इसे डिलीट कर दिया। इस पोस्ट में Junaid ने Adnan Sami के भारतीय नागरिकता की वजह भी बताई। Junaid की माने तो सिंगर को भारत में अच्छे पैसे मिलते हैं जो पाकिस्तान में नहीं मिलते थे, इसलिए वो पाकिस्तान छोड़ इंडिया शिफ्ट हो गए। आपको बता दें, साल 2010 में अदनान ने रोया सामी खान से शादी की। दोनों की एक बेटी है जिसका नाम मदीना है। वहीं Adnan Sami के भाई Junaid ने आगे लिखा कि मैं अद-, म्यूजिक की लाइन में Adnan Sami से ज़्यादा अच्छा गाता हूं और कई लोगों ने इस बारे में अदनान के मुंह पर भी ये चीज़ बोली है, लेकिन उन्होंने कभी मुझे लॉन्च नहीं किया, ना ही कभी मुझे सपोर्ट करा। क्या उन्हें डर था कि करियर के लिहाज से मैं उनके आगे निकल जाऊंगा? इसे खारिज मत करो, अब मैं घर पर बैठा हूं और कुछ नहीं कर रहा हूं। इसका मुख्य कारण Adnan Sami ही है।